तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि कुछ समय पहले Armenia के तरफ से भारत से बड़े मात्रा में हथियारों को परचेज किया गया है। और दोस्तों, Armenia भारत से असल में इन हथियारों को इसलिए परचेज कर रहा है क्योंकि Armenia के ऊपर अजरबैजान का काफी बड़ा खतरा है और अजरबैजान Armenia के जमीन को हड़पना चाहता है। और पिछले साल ही जब भारत की तरफ से Armenia को इन हथियारों में से पहले हथियारों के खेमे का डिलीवरी किया गया था, तब यह खबर काफी अधिक वायरल हुआ था और अजरबैजान के मीडिया के अंदर भी इसे लेकर काफी अधिक चर्चा किया गया। और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि अजरबैजान के मीडिया के द्वारा इन हथियारों के डिलीवरी को देखने के बाद भारत को भर भर के कोसा गया। और दोस्तों, अब फिर से एक बार खबर आ रहा है कि भारत के द्वारा Armenia को और अधिक हथियारों का डिलीवरी किया जा रहा है। और दोस्तों, इस बार भी खबर आने के बाद एक तरीके से आप कह सकते हैं कि अजरबैजान के मीडिया के अंदर सन्नाटा फैल गया है और अजरबैजान के मीडिया के द्वारा फिर से भारत को भर भर के कोसा जा रहा है। दोस्तों, रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि फिर से एक बार पिछले बार की तरह ही हथियारों को ले जाने वाले ट्रकों का वीडियो काफी अधिक वायरल हुआ है। और दोस्तों, इन वीडियो को लेकर दावा किया जा रहा है कि भारत की तरफ से शायद और अतिरिक्त मात्रा में हथियारों का सप्लाई Armenia को कर दिया गया है। दोस्तों, बेसिकली ये जो खबर है इसके बारे में भी जानकारी अजरबैजान के मीडिया के द्वारा ही बाहर आया है। और बीते कुछ दिनों से अजरबैजान के मीडिया के अंदर त्रिपाल से ढका हुआ कुछ ट्रकों को दिखाया जा रहा है और दावा किया जा रहा है कि ये जो ट्रक है ये असल में ईरान के शहर जफर से Armenia के अंदर प्रवेश कर रहा है। और ये भी दावा किया जा रहा है कि इन ट्रकों के अंदर असल में भारतीय हथियार है जो कि ईरान के चाबहार पोर्ट के थ्रू ईरान आया और उसके बाद ईरान के थ्रू मतलब जमीनी रास्ते के थ्रू इन ट्रकों में भर के Armenia भेजा जा रहा है। दोस्तों, अजरबैजान के मीडिया के तरफ से इन हथियार और इन ट्रकों को लेके जहां पे सवाल उठाया जा रहा है तो वहीं पे ये भी बार बार पूछा जा रहा है कि इन हथियारों का असल मकसद है क्या। अब दोस्तों, कुछ समय पहले तक जो अजरबैजान के मीडिया के द्वारा भर भर के Armenia को धमकी दिया जाता था कि Armenia के ऊपर अजरबैजान के द्वारा हमला किया जाएगा और अजरबैजान के इस हमले से Armenia को कोई नहीं बचा सकता, वही अजरबैजान के मीडिया का जो स्वर है वो कुछ ही समय के अंदर इस तरीके से बदल गया है कि अब मानो अजरबैजान एक तरीके से गिरगिरा रहा है। बेसिकली दोस्तों, ये स्वर इसलिए बदला है क्योंकि Armenia को अब भारत समर्थन कर रहा है। अब दोस्तों, अजरबैजान के मीडिया के द्वारा जहां पे लगातार ऐसे ट्रक और ऐसे कार्गो का फोटो दिखा के बार बार ये पूछा जा रहा है कि इसमें क्या है और दावा किया जा रहा है कि शायद इसमें भारत की तरफ से ही Armenia को सप्लाई किए जाने वाले हथियार है, तो वहीं पे अब तक किसी भी देश के वरिष्ठ अधिकारी या फिर कहे तो गवर्नमेंट अधिकारी की तरफ से इसे लेकर कोई कंफर्मेशन नहीं आया है। पर कुछ अनऑफिशियल डिफेंस एक्सपर्टों के तरफ से लगातार दावा किया जा रहा है कि शायद ये जो हथियार है ये T C twenty mounted gun system है जो कि भारत फॉर्ज जैसे एक भारतीय कंपनी मतलब प्राइवेट कंपनी की तरफ से निर्माण किया जाता है। हालांकि ये अब तक क्लियर नहीं है कि ये सच में टी सी ट्वेंटी है या फिर अन्य कोई हथियार है। ऊपर से दोस्तों, ये जो ट्रक है ये संपूर्ण रूप से इस तरीके से त्रिपाल से ढका हुआ है कि इससे अजरबैजान के मीडिया के अंदर और अधिक डर फैल रहा है कि अगर टी सी ट्वेंटी के जगह में भारत का कोई और खतरनाक हथियार इसमें हुआ तो अजरबैजान का हालत क्या होगा। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि Armenia के द्वारा भारत से कई तरीके के हथियारों को परचेस किया गया है, जिनमें आर्टिलरी, रॉकेट से शुरू करके मिसाइल, इवन कई तरीके के एमुनेशन भी शामिल है। कुछ रिपोर्टों के मुताबिक तो अजरबैजान के खतरे को देखते हुए Armenia के द्वारा भारत से लॉइटरिंग म्यूनिशन मतलब आत्मघाती ड्रोनों को भी परचेज किया गया है, जो कि एयर डिफेंस सिस्टमों को भी भेज सकता है। और कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि अजरबैजान के खतरे को देखते हुए Armenia भारत से और भी कई तरीके के हथियार जैसे कि ब्रह्मोस जैसे मिसाइल और आकाश जैसे मिसाइलों को भी खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड है। हालांकि आकाश मिसाइलों को लेकर तो ये कंफर्मेशन आ चुका है कि भारत और Armenia के बीच में आकाश मिसाइलों का डील हो चुका है, लेकिन ब्रह्मोस मिसाइलों को लेकर अब तक ऐसा कोई कंफर्मेशन नहीं आया है। और दोस्तों अगर इसमें आकाश मिसाइल या ब्रह्मोस जैसे कोई मिसाइल होता है तो आप समझ सकते होंगे कि अजरबैजान का हालत क्या होने वाला है। अब दोस्तों अगर इसमें भारत फौज की तरफ से निर्माण किया हुआ कोई हथियार होता है तो ये भी अजरबैजान के लिए काफी खतरनाक होगा, क्योंकि ऑलरेडी साल 2023 में भारत फौज की तरफ से निर्माण किया हुआ एटीएजीएस मतलब एडवांस टोड आर्टिलरी गन सिस्टमों का सप्लाई Armenia को किया जा चुका है। और दोस्तों तब भी इस तरीके का स्पेकुलेशन बना था कि भारत फौज की तरफ से असल में टीसी ट्वेंटी माउंटेड गन सिस्टमों का डिलीवरी किया गया है, लेकिन बाद में ये कंफर्म हुआ कि ये वो TC twenty mounted gun system नहीं बल्कि उसके मुकाबले में कई गुना अधिक ताकतवर एटीएजीएस गन है। और दोस्तों अब जो टीसी ट्वेंटी माउंटेड गन सिस्टमों का बात कहा जा रही है असल में Armenia के बेड़े के जो ताकत है उसे और कई गुना बढ़ाएगा। यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि टीसी ट्वेंटी असल में फोर बाई फोर प्लेटफॉर्म के ऊपर माउंटेड किया हुआ एक highly manoeuvrable towed gun system है, जो कि 155 मिलीमीटर बाई 39 कैलिबर या 45 कैलिबर का होता है। रिपोर्ट के मुताबिक इसका जो रेंज है वो करीबन 36 किलोमीटर तक है, जबकि कुछ वर्जनों में ये एक्सटेंडेड रेंज तक मतलब करीबन 38 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बनाने में सक्षम है। जबकि एटीएजीएस गन को अगर देखा जाए तो ये भी 155 मिलीमीटर का है, लेकिन 52 कैलिबर का है और करीबन 48 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बनाने में सक्षम है। हालांकि एटीएजीएस की तुलना में टीसी ट्वेंटी असल में काफी अधिक मैन्यूवरेबल, लाइट वेट और शूट एंड स्क्रू टेक्नोलॉजी वाला है। हालांकि दोस्तों वहीं पे अगर देखा जाए तो इन गनों के बारे में जो जानकारी है वो काफी कम अवेलेबल है और इसके कारण इन गनों के बारे में कई तरीके के स्पेकुलेशन भी है और इसी कारण के वजह से सही तरीके से नहीं कहा जा सकता है कि इन गनों का क्षमता कितना है। पर भारत फौज जिस तरीके से आर्टिलरियों के मामले में जिस तरीके से एक के बाद एक बड़े अचीवमेंटों को हासिल कर रहा है उसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि ये टीसी ट्वेंटी गन भी काफी खास और काफी खतरनाक गन होगा। हालांकि दोस्तों ये भी अब तक कंफर्म नहीं हुआ है कि उन ट्रकों में टीसी ट्वेंटी है या फिर अन्य कोई हथियार है, लेकिन ये कंफर्म है कि इन हथियारों को देखने के बाद अजरबैजान के मीडिया का जहां पे फट रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ अजरबैजान के उन अधिकारियों का भी हालत खराब हो गया होगा जो कुछ महीने पहले तक भारत को लेकर अनाप शनाप बयान दे रहे थे और पाकिस्तान और टर्की के सपोर्ट में काफी अधिक उछल रहे थे। दोस्तों एक तरफ जहां पे अजरबैजान को चौंकाते हुए भारत के द्वारा Armenia को हथियारों का सप्लाई किया जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ डीआरडीओ के चीफ की तरफ से भी कंफर्म कर दिया गया है कि आने वाले दस दिन के अंदर फिलीपींस को भी ब्रह्मोस मिसाइलों का सप्लाई शुरू कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि फिलीपींस असल में भारत के बाद दुनिया का वो दूसरा देश होने वाला है जो कि ब्रह्मोस मिसाइलों का इस्तेमाल करेगा और फिलीपींस की तरफ से ऑलरेडी भारत से ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदा जा चुका है। फिलीपींस के कुछ अधिकारियों को भी भारत में ब्रह्मोस मिसाइलों को ऑपरेट करने को लेकर ट्रेनिंग दिया जा चुका है और पिछले साल ही ये ट्रेनिंग जहां पे समाप्त हुआ है तो वहीं पे बताया जा रहा है कि आने वाले दस दिन में मिसाइलों का डिलीवरी शुरू हो जाएगा और उसके बाद फिलीपींस के पास अपना खुद का ब्रह्मोस मिसाइल होगा।
और दोस्तों ये कोई मीडिया का खबर नहीं है, बल्कि इसके बारे में जानकारी defence research and development organisation के chairman doctor Samir V Kamat के तरफ से दिया गया है। और दोस्तों उनका कहना था कि इससे भारत के जो हथियारों के एक्सपोर्ट है उसमें तो बढ़ोतरी होगा ही, साथ में ये भारत के ब्रह्मोस मिसाइल के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, क्योंकि इसका इंतजार लंबे समय से किया जा रहा था। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि फिलीपींस के मरीन के द्वारा इन ब्रह्मोस मिसाइलों के कोस्टल बैटरियों को खरीदने के बाद कुछ रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि फिलीपींस आर्मी के तरफ से भी भारत से ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदने को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है और शायद मरीन के तर्ज पे ही फिलीपींस आर्मी के तरफ से भी इन मिसाइलों को खरीदा जाए। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि शायद फिलीपींस आर्मी के द्वारा मरीन के मुकाबले में और अधिक ब्रह्मोस मिसाइलों को परचेस किया जाए। जबकि दोस्तों बीते कुछ सालों के अंदर ब्रह्मोस मिसाइलों की जो डिमांड है वो पूरा दुनिया में बढ़ा है और कई सारे देशों की तरफ से भारत के साथ ब्रह्मोस मिसाइलों की खरीदारी को लेकर बातचीत किया जा रहा है। और दोस्तों इन देशों में फिलीपींस के अलावा इंडोनेशिया, मलेशिया, ब्रुनेई जैसे देश भी शामिल है, जो कि सभी साउथ चाइना सी के देश है। इवन इसके अलावा यह भी दावा किया जा रहा है कि वियतनाम भी भारत से ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदना चाहता है। और साउथ चाइना सी के इन देशों के अलावा इजिप्ट, यूनाइटेड अरब अमीरात, ब्राजील जैसे देश और कुछ अफ्रीकन देश भी ऐसे हैं जो कि भारत के ब्रह्मोस मिसाइलों को लेकर इंटरेस्टेड है। और ब्रह्मोस एरोस्पेस के डायरेक्टर के द्वारा कुछ महीने पहले यह भी बयान दिया गया था कि करीबन बारह ऐसे देश है जिनके साथ ब्रह्मोस एरोस्पेस ब्रह्मोस मिसाइलों के एक्सपोर्ट को लेकर चर्चा कर रहा है। और दोस्तों एटलीस्ट इनमें से तीन चार देश तो ऐसा है जो भारत से जल्दी ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदेगा। इवन दोस्तों देखा जाए तो ब्रह्मोस मिसाइलों का डिमांड पूरा दुनिया में इसीलिए भी अधिक है क्योंकि इन मिसाइलों के तोड़ नहीं है और इन मिसाइलों को एयर डिफेंस सिस्टमों के द्वारा रोक पाना लगभग नामुमकिन है। दूसरी तरफ दोस्तों इन मिसाइलों के टेक्नोलॉजी के आसपास भी भटकने वाला मिसाइल अब तक दुनिया में किसी और देश की तरफ से बनाना संभव नहीं हो पाया है। और दोस्तों ये मिसाइल अपने आप में ही एक ही मिसाइल है, जबकि कई तरीके के एडवांटेज दे सकता है, जैसे कि इन मिसाइलों का इस्तेमाल आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों ही कर सकता है। इन मिसाइलों को हवा से, जमीन से और समुद्र के ऊपर तैरने वाले जहाजों से दागा जा सकता है। इवन समुद्र के नीचे तैरने वाले सबमरीनों से भी दागा जा सकता है। मतलब एक ही प्लेटफॉर्म कई तरीके के सुविधाएं प्रोवाइड करेगा और एक ही मिसाइल को खरीद के कई तरीके के काम को अंजाम दिया जा सकेगा। ब्रह्मोस मिसाइल जहाजों को भी ध्वस्त कर सकता है और जमीनी टारगेटों को भी ध्वस्त कर सकता है। और दोस्तों इसके जो पिन पॉइंट एक्यूरेसी है वो इतना अधिक है कि छोटे से छोटे टारगेट तक को इस मिसाइल के द्वारा निशाना बनाया जा सकता है। ऊपर से दोस्तों भारत की तरफ से ब्रह्मोस मिसाइलों को एक्सपोर्ट करने को लेकर भी जो काम किया जा रहा है वो काफी आगे है। और आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि ब्रह्मोस मिसाइल के एक छोटा संस्करण मतलब ब्रह्मोस एनजी का भी डेवलपमेंट किया जा रहा है, जो कि शायद इसी साल टेस्ट हो और इसे केवल मात्र छोटे आकार के एयरक्राफ्टों के लिए बनाया जा रहा है ताकि सभी तरीके के एयरक्राफ्ट इन मिसाइलों को कैरी कर सकते हैं और सुपरसोनिक कैपेबिलिटी को हासिल कर सके। रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल जो ब्रह्मोस मिसाइल के एयर लॉन्च वेरिएंट है वो केवल मात्र सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों के द्वारा ही इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि ये वजन में काफी भारी है। पर वहीं पे जब इसके नेक्स्ट जनरेशन वेरिएंट मतलब ब्रह्मोस एनजी आ जाएगा तो ये वजन में करंट ब्रह्मोस मिसाइलों के मुकाबले में आधा होने के कारण छोटे आकार के एयरक्राफ्ट जैसे तेजस एयरक्राफ्टों में भी इसे फिट किया जा सकता है। और दोस्तों एक नहीं बल्कि एक से अधिक ऐसे मिसाइलों को एयरक्राफ्टों में फिट किया जा सकेगा।
इवन दोस्तों रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि भारत के ब्रह्मोस एनजी मिसाइल बनने से पहले ही कई सारे देशों के द्वारा इन मिसाइलों को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है, जिनमें ग्रीस और ब्राजील जैसे देश भी शामिल है, जो अपने राफेल और जे एस थर्टी नाइन ग्राइपिन जैसे एयरक्राफ्टों में ऐसे मिसाइलों को लगाना चाहता है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ से ये जो हथियारों का एक्सपोर्ट किया जा रहा है, क्या इससे भारत अपने पांच बिलियन डॉलर के हथियारों के जो एक्सपोर्ट का गोल है उसे हासिल कर पाएगा या नहीं? कॉमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।